Hello friends, I hope that you all must be doing good. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एंटी जापानीज सेंटिमेंट्स के बारे में, जो रिसेंटली में बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और अगर आप चैनल में नए हैं तो please do like, subscribe the channel and press the bell icon. Friends, क्या हुआ है कि हाल ही में जापान को लेकर एक न्यूज़ रिपोर्ट सामने आई है, जिसमें बताया गया है कि जापान की सरकार ने अपने नागरिकों को चीन का दौरा करते समय सावधानी बरतने की चेतावनी दी है। फ्रेंड्स, ये न्यूज़ जापान द्वारा फुकुशिमा न्यूक्लियर पावर प्लांट से उपचारित अवशिष्ट जल को समुद्र में छोड़े जाने के जवाब में उत्पीड़ना की रिपोर्ट के बाद आई है। इन उत्पीड़ना में फुकुशिमा से जल छोड़ने के बाद जापान के व्यवसायों को चीन से अपमानजनक कॉल आ रही है। फ्रेंड्स, जापान की फॉरेन मिनिस्ट्री के द्वारा कहा गया है कि चीन जाने वाले या वहां रहने वाले जापानी नागरिकों को ऊंची आवाज़ में जापानीज लैंग्वेज में बोलने से बचना चाहिए। साथ ही जापानीज मिनिस्ट्री ने अपनी वेबसाइट पर एक बयान में लोगों से फुकुशिमा जल छोड़े जाने के खिलाफ किसी भी प्रदर्शन से दूर रहने और ऐसी घटनाओं की तस्वीरें लेने से बचने का आग्रह किया है। फ्रेंड्स, क्योंकि इस न्यूक्लियर पावर प्लांट से वेस्ट वाटर छोड़ने के बाद से चीन में विरोधी भावना बढ़ रही है। लेकिन फ्रेंड्स, आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये Fukushima Daiichi nuclear power plant है क्या और क्यों इसकी वजह से जापान के लोगों को हेट कमेंट्स देखने को मिल रही है। फ्रेंड्स, दरअसल जापान में सुनामी के कारण फुकुशिमा न्यूक्लियर पावर प्लांट में खराबी आ गई थी। इसके बाद जिस पानी का इस्तेमाल करके इस प्लांट को ठंडा रखा जाता था, उस पानी को अब कंपनी को समुद्र में छोड़ना पड़ रहा है, क्योंकि कंपनी के पास अब और स्टोरेज नहीं है जिसमें वो पानी को स्टोर कर सके। हालांकि अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी की तरफ से बताया गया है कि अगर इस प्लांट के पानी को समुद्र में छोड़ा जाता है तो इंसानों के लिए कोई भी स्वास्थ्य समस्या नहीं होगी। मगर दूसरी तरफ देखा जाए तो इसी वजह से china और कुछ देश की तरफ से विरोध जताया जा रहा है। फ्रेंड्स, I hope कि अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आखिर रीज़न क्या है इन हेट्स कमेंट का। और फ्रेंड्स, अगर आपको इसके बारे में डिटेल में जानकारी चाहिए तो हमने पहले ही इसके बारे में एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, आप चैनल पर जाकर वह वीडियो देख सकते हैं। बाकी उस वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में आप सभी को दे देंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए टॉपिक पर वापस आ जाते हैं। फ्रेंड्स, जापान द्वारा भी इस बात पर जोर दिया जा रहा है कि उच्चारित पानी सेफ है, लेकिन फिर भी चीन के द्वारा विरोध जताया जा रहा है। यहाँ तक कि चीन ने सभी जापानी सी फूड इम्पोर्ट पर प्रतिबंध लगा दिया है। इसके अलावा चीन ने जापान के पानी छोड़ने के फैसले को स्वार्थी और पर्यावरण और मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक बताया है। फ्रेंड्स, वैसे अगर न्यूक्लियर पावर प्लांट के वेस्ट पानी की बात करें तो यहाँ जापान अकेला नहीं है जो अपने न्यूक्लियर पावर प्लांट का अवशिष्ट पानी समुद्र में छोड़ रहा है। ऐसे कई देश हैं जो अपने न्यूक्लियर पावर प्लांट का वेस्ट वाटर समुद्र में छोड़ते हैं। इन देशों में china भी शामिल है। जी हाँ फ्रेंड्स, जापानी सरकार के द्वारा प्रकाशित एक नए डेटा में इसका खुलासा किया गया है, जिसमें जापान के फुकुशिमा के पानी में रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स का लेवल सुरक्षित सीमा के भीतर बना हुआ है। वहीं चीन के अपने न्यूक्लियर पावर प्लांट की बात करें तो japan के फुकुशिमा प्लांट की तुलना में उसमें हाई लेवल में ट्रिटियम रहता है और इसी के साथ वो वेस्ट वाटर पानी में छोड़ता है। और वहीं japan के वेस्ट वाटर में ये स्तर सभी सीमाओं के भीतर है और जिन्हें मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक नहीं माना जाता है। लेकिन फिर भी जापानी लोगों के खिलाफ ऐसी हजारों कॉल आ रही है जिनमें उनके खिलाफ नफरत दिखाई दे रही है और इनमें से ज़्यादातर कॉल china की तरफ से आ रही है। फ्रेंड्स, वैसे अभी अगर फुकुशिमा न्यूक्लियर पावर प्लांट की करंट सिचुएशन बताएं तो टेपको कंपनी के द्वारा फुकुशिमा के क्षतिग्रस्त रिएक्टरों को ठंडा करने के लिए उपयोग किए जाने वाले पाँच सौ से अधिक ओलंपिक स्विमिंग पूल के बराबर अवशिष्ट पानी को छोड़ा जा रहा है। ये रिएक्टर मार्च दो हज़ार ग्यारह में पिघल गए थे जब वह एक बड़े भूकंप और सुनामी की चपेट में आ गए थे। और फ्रेंड्स, साथ ही इसके कारण japan के उत्तर पूर्वी तट पर लगभग अठारह हज़ार लोग मारे गए थे। फ्रेंड्स, प्लांट से छोड़े गए पानी में ट्रिटियम को छोड़कर सभी रेडियोधर्मी तत्वों को फिल्टर किया गया है। फ्रेंड्स, इसके अलावा जापानी एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने रविवार को कहा कि फुकुशिमा तटीय जल की ताज़ा परीक्षण में ट्रिटियम का कोई ऊंचा स्तर नहीं दिखा है। और फ्रेंड्स, मिनिस्ट्री के अनुसार ये भी कहा गया है कि पानी के सैंपल में गामा रेडिएशन के लक्षण देखने को भी नहीं मिल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ये था सारा video content related to anti Japanese sentiments जो रिसेंटली देखने को मिल रहे हैं और ज़्यादातर china की तरफ से देखने को मिल रहे हैं। अगर आपको वीडियो कंटेंट पसंद आया तो please do like, subscribe the channel and press the bell icon. Thank you so much.